तो हे बच्चा लोग, welcome back again in EduGrown class 10th YouTube channel पे। आई होप यार आप सब लोग अच्छे और सेफ होंगे। मैं हूं आशीष सिंह, आपका टीचर। और यार काफ़ी रिक्वेस्ट करने के बाद और काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद फाइनली मैं आपके लिए banking एंड Insurance का chapter number 2, that is I think lending of bank, है ना, यही नाम है चैप्टर का, इस पे आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। देखो यार, अगर आपको नहीं पता तो Class 10th में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है जिसका नाम है banking एंड Insurance, ठीक है। तो मैंने सारे चैप्टर्स के वीडियो बना रखा है, ठीक है। आपको प्लेलिस्ट कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, वो सारी चीजें मैं दिखाने वाला हूँ वीडियो में। तो कुछ नहीं करना है, EduGrown class 10th YouTube channel पे EduGrown class 10th search करना है, कुछ ऐसा दिखेगा मेरा चैनल। चुपचाप इस पे क्लिक कर लो, ज़्यादा परेशान मत होना, चुपचाप क्लिक करना है। यहाँ पे चले जाओ प्लेलिस्ट पे, ठीक है। जैसे आप प्लेलिस्ट पे जाओगे तो यहाँ पे भाई आपको प्लेलिस्ट में आने के बाद ना आपको यहाँ पे, अ, सर्च करना है। सर्च क्या करना है, स्क्रॉल कर जाओ, यहाँ पे आपको banking एंड Insurance के कुछ वीडियोस दिखेंगे। प्लेलिस्ट सर्च करो, banking एंड Insurance का प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके सर्च करो, बहुत यहाँ पे माल भरा हुआ है, है ना। आपके लिए वैसे सारे सब्जेक्ट के कंटेंट अवेलेबल है। वन शॉर्ट वीडियो की बात करें, 15 मिनट शॉर्ट्स की वीडियो की बात करें, डिटेल वीडियो की बात करें, सारे chapters Hindi, English, maths, social science सब भरा हुआ है, तो do Visit. ओके, तो banking एंड Insurance मैंने काफ़ी पहले पढ़ाया था, तो ये देखो यहाँ पे लिख के आ रहा है class 10th banking and insurance Hindi में सारे वीडियोस अवेलेबल है, ठीक है भैया। इंग्लिश वाले समझ में आए तो ही आना, है ना। अब हम यहाँ पे क्लिक करें, करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे जो मेरे वीडियोस हैं ना वो देखा जाए तो मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो तो यूनिट 3 जो चैप्टर 3 है आपका, यूनिट 3 है, उसको मैंने 45 मिनट में एक ही वीडियो में पूरा चैप्टर पढ़ा दिया है, इसको एक बार Visit कर लेना। उसके बाद यूनिट 4 को भी मैंने एक ही वीडियो में पढ़ा दिया, एक घंटे के लगी वीडियो, मेहनत लगा बहुत लेकिन पढ़ा डाला हूँ, ठीक है, एकदम लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग है। फिर यूनिट 5 थोड़ा बड़ा था तो यूनिट 5 को मैंने 3 पार्ट में बनाया है, ठीक है। यूनिट 5 हमारा 3 पार्ट में जनरल Insurance और मरीन Insurance रिलेटेड ले 3 पार्ट में हमारे यूनिट 5 है। यूनिट 3, यूनिट 4, यूनिट 5 के वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में दिख गए। उसके बाद आ, आप देखोगे कुछ सैंपल पेपर डिस्कशन भी कर रहा है, 1 घंटे का सैंपल पेपर मैंने डिस्कस किया है भाई, जरूर चेकआउट कर लेना एग्जाम देने से पहले, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने chapter wise most important questions भी डिस्कस किए हैं, लाइव आया था आप लोग के लिए पिछले सेशन में, तो जरूर चेकआउट करना। फिर हम बात करते हैं यूनिट 1 का भी आपको दिख जाएगा। यूनिट 1 भी थोड़ा बड़ा चैप्टर था, तो Part 1, Part 2 और Part 3 में 3 पार्ट में मैंने यूनिट 1 भी कवर करके रखा हुआ है, ठीक है। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा अगर आपको ये प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा हो तो, ठीक है। Banking एंड Insurance प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा रिलेटेड प्लेलिस्ट में, ठीक है, चेकआउट। ओके, इसके अलावा अभी मेरे चैनल पे एक नई, अ, सीरीज चल रही है, मैं ही पढ़ा रहा हूँ, जाहिर सी बात है। तो इसमें आप देख सकते हो ना, इसमें अगर आप देखोगे ध्यान से तो 15 मिनट के शॉर्ट्स वाले वीडियो चल रहे हैं, ठीक है।
So hey guys, welcome back to EduGrown class 10th. I hope यार आप
15-15 मिनट शॉर्ट्स के वीडियो चल रहे हैं, 20 मिनट्स इसमें मैंने 20-30 मिनट्स में पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन किया है साइंस का। तो अगर आप कमजोर बच्चे हो, लास्ट बैक बेंचर्स हो, है ना, न्यूमेरिकल वगैरह समझ में नहीं आता है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्प करेगा। बहुत डिटेल में बात किया हूँ, फिर भी 20 मिनट में सारे टॉपिक कवर किया हूँ और साइंस मैंने कवर अप किया है। एक बार चैनल पर Visit करें, बहुत सारे कंटेंट है यार, इकोनॉमिक्स की वीडियोस भी आ रहे हैं, इंग्लिश के भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, हिंदी के भी हैं, तो एक बार जरूर Visit करें, ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं मेन मुद्दे पे। बोलोगे कि सर काफ़ी टाइम वेस्ट कर लिए, तो यार class 10th banking and insurance का unit number 2 lending function of bank part 1 में हम लोग कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। अभी मैंने किसी कुछ प्लानिंग नहीं किया है कि कितने पार्ट में ये चैप्टर खत्म होगा। इसके नोट्स की बात करें तो 44 पेजेस के आसपास का इसका नोट्स है, तो भाई जाहिर सी बात है टाइम तो लगेगा, फिर भी मैं कोशिश करूंगा दो पार्ट में ना इस वीडियो को खत्म कर दूं, ठीक है। दो पार्ट में इस वीडियो को मैं कोशिश करूंगा खत्म करने का, ठीक है। तो Part-1 में हम क्या-क्या चीजें पढ़ने वाले हैं ये सारी चीजें हम देखेंगे। वीडियो को शुरू करते हैं, बट उससे पहले छोकरे लोग, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, बहुत मेहनत करते हैं यार, ये तो मेरा सब्जेक्ट भी नहीं है, फिर भी मैंने इतना मेहनत करके आप लोगों के लिए वीडियो बनाया है और अच्छे बनाए हैं, आप एक बार चेकआउट तो करो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। और हाँ, मैं एक प्लानिंग कर रहा हूं कि 10 फरवरी, 15 फरवरी, सोलह सोलह फरवरी को इसका एग्जाम है, तो मैं प्लानिंग कर रहा हूं कि 10 फरवरी के आसपास है ना एक लाइव सेशंस लो, एक एक घंटे का मैं डेली लाइव आऊं और चैप्टर वाइज ना आपको most important question banking and insurance का करा दूं, है ना। उतना भी कर लोगे ना तो आपके लिए बहुत हो जाएगा। क्वेश्चंस भी दिखाऊंगा, 10-10 या 15-15 हर चैप्टर से क्वेश्चंस दिखाऊंगा, उसके आंसर्स भी दिखा दूंगा, ठीक है। तो अगर आपको ऐसे वीडियो चाहिए तो भैया कमेंट सेक्शन भर दो, कमेंट सेक्शन भर दोगे तो मैं पूरी मेहनत करूंगा, अदरवाइज वीडियोस मेरे पड़े हुए हैं पुराने, देखिए और एंजॉय कीजिए, कमी नहीं है, वो भी अच्छे हैं, ठीक है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और Part-2 जल्दी लेकर आऊंगा। Part-1 आज एंजॉय कर लो, Part-2 एक दो दिन में आ जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। And one more thing guys, आ, कुछ बुक्स मैंने बनाए हैं, आपको काफ़ी पसंद आएगा। अगर देखा जाए साइंस के बात करें और इकोनॉमिक्स वाली जो मैम है हमारे चैनल पे जो पढ़ाती हैं, हम लोगों ने मिल के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग बुक्स आप लोगों के लिए रेडी किया है। जो अभी जो लेटेस्ट वीडियो आ रहे हैं ना मेरे चैनल पे, उसके डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे, है ना, आप क्लिक करोगे तो आपको काफ़ी अभी काम चल रहा है इस पे। मैंने दो बुक अभी पब्लिश किया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग कंटेंट है, अगर आप देखोगे तो मजा आ जाएगा, बहुत ही चीपेस्ट प्राइस में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो ना तो आप जरूर इसको एक बार परचेस करना। क्या क्या अभी अपलोड हुआ मैं बता दे रहा हूँ। तो एक साइंस की, साइंस का mind map, detail mind map मैंने अपलोड किया है, मतलब हर चैप्टर दो दो तीन तीन पेज में खत्म है, और वहीं क्यू आर कोड भी मिल जाएगा जिसके थ्रू आप उस टॉपिक का वहीं पे वीडियो देख सकते हैं, मात्र 99 रुपीज़ में, अभी ऑफर पीरियड में और भी कम कर सकते हैं, ठीक है। फिर एक द इकोनॉमिक नोट्स नाम का एक और बुक आपको दिख रहा होगा, इसमें class 10th इकोनॉमिक्स का रिवीजन नोट्स हैं, हर चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे आपको, और ncert क्वेश्चन आंसर्स। बहुत ही प्यारा बुक है, हर टॉपिक के बगल में आपको क्यूआर कोड मिल जाएगा। अगर आपको कोई टॉपिक इस बुक में नहीं समझ में आ रहा, जस्ट क्यूआर कोड स्कैन कीजिए और आपका उसी टॉपिक का वीडियो चालू। बहुत ही मेहनत किया हमने इस पे, तो एक बार जरूर चेकआउट करना, इतना कोई खास प्राइजेस नहीं है, ठीक है। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने मुद्दे पे। तो मैं रेडी हो जाता हूँ ये mode and then teaching mode. चलिए भाई शुरू हो गए, ठीक है। तो यार स्टार्ट करते हैं, रेड कलर ले लेते हैं, रेड कलर से शुभ काम किया जाता है इस सेशन का, ठीक है। तो देखो यूनिट वन, यूनिट, यूनिट वन की बात करें, ठीक है, यूनिट थ्री की बात करें, ठीक है, यूनिट फोर की बात करें, या मैं यूनिट फाइव की बात करूं, ठीक है। ये सारे वीडियोस ऑलरेडी मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में अपलोड हैं। नाउ आज हम लोग यूनिट टू स्टार्ट करेंगे, lending function of the bank. Part one में हम लोग क्या-क्या चीजें डिस्कस करने वाले हैं वो पहले देख लो। पार्ट वन में हम लोग Lending function of bank क्या होता है इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, ठीक है, पूरा। इसके बाद फंड बेस्ड और नॉन फंड बेस्ड जो लोन सिस्टम है इसको देखेंगे। Principal ऑफ साउंड लेंडिंग, ठीक है, इसके Principal क्या-क्या होते हैं लेंडिंग ऑफ bank के, ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। सारे टाइप्स इसके जो जितने भी हो जाएंगे। Five basic principle for lending, five C's जो हैं ये देखेंगे। और लास्ट में टाइप्स ऑफ एडवांस और सिक्योर्ड, टाइप ऑफ एडवांस, एडवांसेस, जैसे सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड एडवांस जो होता है ना, जैसे सिक्योर्ड bank loan या अनसिक्योर्ड bank loan, ये देखेंगे और इसके टाइप्स को हम लोग देखेंगे, ठीक है। सारे टाइप के जो लोन है ना इसको देखेंगे। और पार्ट वन में ना हम इतनी सारी चीजें डिस्कस कर रहे हैं, और पार्ट टू हमने शॉर्ट लॉन्ग मीडियम जो लॉन्ग टर्म वगैरह लोन वगैरह है वो हम पार्ट टू में देखेंगे, ठीक है। ऐसे ही इतने पढ़ाने में बीस पेज निकल जा रहा है, ठीक है। तो चलिए यार स्टार्ट करते हैं। तो शुरू करते हैं चैप्टर का इंट्रोडक्शन। सबसे पहले तो ये जो नाम है ना, Lending function of bank, बहुत बच्चे को तो यही नहीं पल्ले पड़ रहा होगा कि भैया ससुरा ये होता क्या है, Lending function of bank है क्या। भाई हमारी bank एक संस्था है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो काम कैसे करती है, ठीक है। और लेंडिंग फंक्शन क्या हो जाएगा, एक कस्टमर को जिसके पास भर, कस्टमर नहीं, एक ऐसा बंदा जिसके पास भर भर के पैसा है, ठीक है। हम मानते हैं एक ऐसा, ये अंबानी, अंबानी है भैया, ये अंबानी भैया है, इनका फोटो बना दिया जाए थोड़ा सा, है ना, ये हमारे अंबानी भैया है, जम के पैसा है, नाम से समझ में आ रहा है बहुत पैसा है, ठीक है। अब हमारा जो संस्था है, मतलब जो हमारे bank है, ये करता क्या है, एक ये बहुत अमीर आदमी जिसके पास भर भर के पैसा है, और ये बेचारा दूसरा हमारा सैड बंदा है ना जिसके पास पैसा की कमी है, ये हमारा कस्टमर हो गया जिसको लोन की रिक्वायरमेंट है, जिसको पैसा चाहिए भाई, उसको अपना कुछ बिजनेस उजनेस करना है, उसको पैसा। तो bank क्या करता है, bank अंबानी को जाके रिक्वेस्ट करेगा। जरूरी नहीं है रिक्वेस्ट करे, हो सकता है अंबानी जनरली रिक्वेस्ट क्या कभी-कभी ना होने पे bank बोलते हैं भैया रिक्वेस्ट, जाहिर से रिक्वेस्ट करेगा, क्यों नहीं करेगा भाई, bank जाके बोलेगा अरे सर अंबानी भैया हमारे यहाँ अपना अकाउंट खोल लीजिए, क्योंकि उस bank वाले को बड़ा चालाक है, उसको तो पता है ससुरे को कि भैया अंबानी पैसा रखेगा तो हम, हमें फायदा होगा। तो अंबानी भैया को रिक्वेस्ट किया कि अपना अकाउंट खुलवा लीजिए हमारे bank में, हम आपको बहुत सारे बेनिफिट देंगे। तो अंबानी भैया ने बोला कि चलो ठीक है यार लो। उन्होंने उनका अंदुना पैसा है भैया यार, वो उन्होंने लिया और जम के यहाँ पे हजार पंद्रह पचास मिलियन ट्रिलियन डाल दिया। अब ये bank वाला करे, bank का काम होता है जिसके पास बहुत ज्यादा पैसा है और जिसके पास पैसा नहीं है, उन दोनों को आपस में कनेक्ट करना, उन दोनों को आपस में कनेक्ट करना, और कनेक्ट करने से जो कमीशन निकलेगा, जो कमीशन निकलेगा उसको खुद के पास रख लेना। यही होता है लैंडिंग फंक्शन ऑफ bank. घुस गया भेजा में, ठीक है। देखो यही चीज यहाँ अंग्रेजी में लिखा हुआ है। A bank is a financial institution, ये एक फाइनेंशियल संस्था है, ठीक है, दैट एक्सेप्ट डिपॉजिट, डिपॉजिट को एक्सेप्ट करेगा। डिपॉजिट यानी अगर मैं bank में पैसा जमा करने जा रहा हूं, मेरा पैसा मैं bank में जमा कर रहा हूं तो मैं डिपॉजिटर कहलाऊंगा, ठीक है। तो क्या क्या लिखा है, a bank is a financial institution that accept deposit, deposit को एक्सेप्ट करेगा, and channel those deposit into lending activities, और जो पैसा है ना उस पैसा का यूज करेगा दूसरे दूसरे लैंडिंग एक्टिविटीज के लिए। लैंडिंग एक्टिविटीज जैसे जिनको जरूरत है, जरूरतमंदों को लोन देना या शेयर मार्केट में पैसा लगा के कमाई करना, ठीक है, ये इसके लैंडिंग एक्टिविटीज होते हैं, bank यही करता है, ठीक है। It is done either directly by the lending to the needy borrowers, जिनको जरूरत है यानी जिनको लोन चाहिए उनको डायरेक्ट पैसा देकर, या इनडायरेक्टली इन कैपिटल मार्केट में इन्वेस्ट करके, ठीक है, यही bank का लैंडिंग फंक्शन होता है। क्लियर हो गया? कैसा क्या होता है bank लैंडिंग, लैंडिंग bank है क्या? bank एक फाइनेंशियल संस्था है जिसका काम क्या होता है, डिपॉजिट को एक्सेप्ट करना, जो पैसा दे उस पैसे को एक्सेप्ट करना, है ना, और उस पैसे से लैंडिंग एक्टिविटीज करना। लैंडिंग एक्टिविटीज करना यानी जिन जरूरतमंदों को लोन देना और कैपिटल मार्केट में पैसा लगा के पैसा से पैसा कमाना, ठीक है, यही होता है हमारा लैंडिंग, ठीक है। Thus a bank intermediate between customer who have surpluses, मतलब जिनके पास भर भर के पैसा है उनको कनेक्ट करता है किससे, कस्टमर हु नीड फंड, जिनको पैसे की जरूरत है उससे। जब यहां का पैसा वहां ट्रांसफर करेगा तो उस बीच में कमीशन निकालेगा, मैं भी निकालूंगा भाई, क्यों छोड़ूंगा, है ना। Nowadays bank offer many more services apart from their basic business explained above. जो हमने ऊपर देखा है कि लोन देना और जरूरतमंदों को लोन देना और शेयर मार्केट या कैपिटल मार्केट में करना, इसके अलावा भी bank बहुत सारे आज के टाइम पे काम करती है जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। For a bank deposits are liabilities, bank के लिए डिपॉजिट लाइबिलिटीज कहलाता है, लाइबिलिटीज यानी घाटा, और लोन और एडवांस जो लेंडिंग एक्टिविटीज है ना वो bank के लिए एसेट्स कहलाता है, मतलब कमाई का रास्ता। जैसे पेरेंट्स के लिए लड़कियां क्या कहलाती हैं, लड़कियां, नॉट लड़कियां, मैं गलत शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा, गलत बवाल कर दोगे तुम लोग, है ना। नॉट ओनली लड़कियां, आजकल तो लड़के भी। शुरू शुरू में तुम पेरेंट्स के लिए क्या होते हो, तुम लाइबिलिटीज होते हो। पेरेंट्स खर्चा कर रहे हैं तुम्हारे ऊपर, पैसा दे रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, तो तुम पेरेंट्स के लिए शुरू शुरू में लाइबिलिटीज होते हो। फिर जब आगे चल के तुम कमाओगे, अपने पापा मम्मी को वो पैसा दोगे, है ना, कमाओगे, तो फिर उस टाइम पे आप अपने पेरेंट्स के लिए एसेट्स कहलाओगे। वैसे ही हम bank में पैसा जाके रख, हम सिक्योरिटी पर्पस पे रखते हैं ना भाई, घर में पैसा रखेंगे तो कोई चोरी हो गया तो, तो हमने जाके bank में पैसा रखा, तो bank को इससे क्या फायदा, वो पैसा रख के जब तुम मांगोगे दे देगा, जब तुम रखोगे रख लेगा, मतलब तुम्हारा नौकर है क्या वो? नहीं है। वो पैसा अगर आपने दिया है तो वो उस पैसे का कहीं दूसरी जगह यूज करके उससे मुनाफा कमा, ठीक है। तो ये assets, deposit is liabilities and loan and advance are the, ठीक है। अभी देखो स्टार्टिंग था तो थोड़ा मैं स्लो में आपको लेंडिंग फंक्शन समझाया हूं, अभी मैं स्पीड पकड़ने वाला हूं, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना, अभी भगने वाला हूं बहुत तेजी से, ठीक है। शुरू शुरू था क्योंकि लैंडिंग फंक्शन समझाना था ये शब्द को अच्छे से, डेट्स वाइज थोड़ा टाइम लिया, अब अपन भागेंगे। तो देखो आगे कह रहा है bank provide both fund based and non fund based loan facility. Bank जो है ना फंड बेस्ड लोन फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है, non fund based loan facility भी provide. Fund based loan facility जैसे आपके वर्किंग कैपिटल हो गया, रिटेल लोन हो गया, टर्म लोन हो गया, बिल डिस्काउंटिंग, एक्सपोर्ट फाइनेंस करना, ये सारा काम फंड बेस्ड लोन में आएगा। मतलब क्या हुआ, fund based facility are those facilities where a bank releases money slash fund to the borrower. जिनको जरूरत है उनको सीधे पैसा देगा, that is the fund based loan system of the bank. And non fund based facility क्या होता है, इसमें bank पैसा नहीं देगा बल्कि bank गारंटर बनता है। पैसा नहीं देगा आपको, लेकिन bank बोलेगा मैं गारंटी ले रहा हूं इस बंदे का, ये सही है। जैसे अगर तुम ये हो, तुम ससुरे, ठीक है, तुम गए यूएसए, ठीक है, अब यूएसए में जाकर तुम अपना कोई कंपनी को खोलना चाहते हो, ठीक है, अब कंपनी खोलने के लिए तुमको यूएसए में, यूएसए के bank वगैरह में थोड़ा लोन वोन चाहिए। अब तुम bank से जब लोन लोगे तो bank बोलेगा भैया हमको प्रूफ दो, हम क्यों लोन दे तुमको। तो तुम अपने इंडिया वाले bank को बोलोगे जहां पे तुम्हारा अकाउंट है चल रहा है इतने दिन से, बोलोगे जाके कि भैया यार तुम कुछ सिक्योरिटी प्रोवाइड करो यार, ताकि यूएसए वाला bank मेरे को सही बंदा समझे। तो इंडिया वाला bank आपको एक bank गारंटी या लेटर ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करेगा, है ना, एक गारंटी पेपर प्रोवाइड करेगा कि हाँ भैया ये बंदा सही है, इंडिया में इसके काफी सारे bank है और भर भर के पैसा है, ठीक है, आप इसको लोन दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, मैं गारंटर बन जाता हूँ। तो bank आपके लिए ये काम भी करता है, इसको नॉन फंड बेस्ड bank activity, loan activities कहते हैं। ठीक है, यही लिखा है, non fund based facility are those facilities where bank does not release money but the gives a guarantee और मेक अ प्रॉमिस और अंडरस्टैंडिंग, मतलब लेटर ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करेगा on behalf of customer applicant, application के according, in favour of third party के फेवर में। यहाँ पे यूएसए वाला bank थर्ड पार्टी था। ठीक है, चलिए क्लियर हो गया। अब हम लोग बात करते हैं Principle of sound lending। अब कहोगे ये कौन सा शब्द, साउंड लेंडिंग, इसका मतलब होता है, देखो साउंड लेंडिंग का मतलब है कि लेंडिंग सिस्टम को बेटर बनाने के लिए bank कौन-कौन से Principle के साथ वर्क, मतलब अपने bank भी अच्छा करने के लिए कुछ तो कंडीशंस बनाए होंगे ना अपने, तो उस कंडीशंस मतलब उस क्या बोला जाए, कैसे इसको समझाया जाए कि लेंडिंग अपने जो एक्टिविटीज है ना, लोन देना, लोन, अ, दूसरों को लोन देना और अदर एक्टिविटीज जो bank करती है उसको बेटर बनाने के लिए क्या क्या Principle को फॉलो करती है। ठीक है, ये होता है साउंड लेंडिंग। ठीक है, लेंडिंग कैसा साउंड कर रहा है, मतलब बेटर करने के लिए, लेंडिंग एक्टिव bank के लेंडिंग एक्टिविटीज को बेटर करने के लिए क्या क्या प्रिंसिपल्स। ठीक है, तो देखो यहाँ पे टोटल छह टाइप के principles. The important principle that bank must follow while lending are as follow. सबसे पहला safety, safety first is the credential principle of sound lending. One of the most important function of sound lending है दैट इज सेफ्टी। ठीक है, व्हेन अ bank lends, मतलब जब भी कभी bank कोई लेंडिंग एक्टिविटीज करती है ना, खासकर लोन देने का काम, it must ensure that the advance is safe. वो सबसे पहले इंश्योर करती है कि भाई जो मैं लोन दे रहा हूँ, जो पैसा मैं दे रहा हूँ, वो पैसा मुझे वापस मिल भी जाए। नहीं तो आजकल के लोग पैसे लेके भाग गए। वो कौन है यार जिसका नाम मैं भूल रहा हूँ, ये रसिया वसिया में कहाँ जाकर छुपा हुआ है, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में, बहुत खतरनाक आईसीआईसीआई bank की पता नहीं कौन से bank के साथ घोटाला किया था उसने, नाम मैं भूल रहा हूँ, आप लोग कमेंट करके बताना वो कौन था। वो चश्मा लगाता है, मोटा मोटा सा बाल ऐसे रखा, पता नाम भूल गया मैं, ऐसे भूल सकता हूँ यार इस ससुरे का नाम, चलो ठीक है याद रखना। ठीक है, तो इससे bank जब भी किसी को लोन देती है ना तो ऐसे ही नहीं देती है, वो पहले अपने आप को सिक्योर करेगी, भाई जो मैं पैसा दे रहा हूँ क्या वो सेफ है, क्या वो मुझे पैसा वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये बंदा लेके भाग जाएगा। तो उसके लिए bank ना क्रेडिट रेटिंग और सिविल रिकॉर्ड चेक करती है उस आदमी को लोन देने से पहले। ठीक है, क्रेडिट रेटिंग का मतलब क्या होता है, देखो हर इंसान का क्रेडिट होता है, मतलब अगर आप किसी bank के साथ, bank जाहिर सी बात है आप लोन लेने गए हो तो आपका कहीं ना कहीं किसी ना किसी bank में अकाउंट है, और अगर आपका कहीं ना कहीं किसी ना किसी bank में अकाउंट है तो आप क्रेडिट, आपका जरूर क्रेडिट रेटिंग होगा कि आप किस किस रेट से आप अपने अकाउंट में पैसा जमा करते हो, किस रेट से निकालते हो, that is the credit rating. और दूसरा CIBIL रिकॉर्ड, मतलब आपका एक एक रिकॉर्ड होगा। CIBL एक संस्था है जो इस सारे चीज़ों को कंट्रोल करती है। CIBL का फुल फॉर्म होता है, लिख लेना, credit information bureau India limited, credit information bureau of India limited. India Bharat की एक ये संस्था है जिसका काम क्या होता है कि जितने ससुर bank वाले जिन्हें bank में अकाउंट खोला है ना, इन सबका रिकॉर्ड मेंटेन करना कि कितने लोग क्रेडिट पैसा डाल रहे हैं bank में, कितना निकाल रहे हैं, डेबिट कितना कर रहे हैं, जो लोन ले रहे हैं तो वो लोन कितने दिन में चुका रहे हैं, लोन चुका रहे हैं या भग जा रहे हैं। अब किसी भी bank में अगर आपका खाता है, आपने जिंदगी में कभी भी कहीं से भी अगर लोन लिया है और वहां कुछ फ्रॉड किया है ना, तो आप फिर कभी जिंदगी में लोन नहीं ले पाओगे। अगर गए ना कहीं भी लोन लेने तो वहां का जो, जब आप लोन लेने जाओगे ना तो पहले वो जो संस्था है वो आपके CIBL website पे जाएगी और आपका डिटेल डाल के बोलेगी हाँ मैं लोन दे दूं। पहले मना, आप जाओगे लोन लेने तो बोलेगा हाँ सर आपको क्यों नहीं, जरूर आपको लोन दिया जाएगा, बस सर थोड़ा फॉर्मेलिटी है वो करना पड़ेगा, आपके कुछ पेपर्स मांगेगा, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सारी चीजें, उसके डिटेल डालेगा CIBL website पे और उससे आपका रिकॉर्ड निकल जाएगा। CIBL में 300 से लेके 900 तक का स्कोर रेटिंग किया जाता है। अगर इसमें 300 से लेके 650 के आसपास अगर आपका स्कोर है, इट मींस आप फर्जी इंसान हो, आपने कभी ना कभी लोन को लेट जमा किया है। जितना कम सिबिल स्कोर होगा ना, समझ लेना उतना फ्रॉड इंसान हो। तो अगर आपके इस, इस, इस केस में लोन आपको bank नहीं देगी। और अगर आपका सिबिल स्कोर 650 से लेके 900 के बीच में है, मतलब आप अच्छे इंसान हो, bank आपको लोन दे सकती है। और इस बीच में अगर आपका है तो bank आपको बुलाएगी, अरे सर प्लीज लोन ले लो यार, आपका सिबिल स्कोर कितना अच्छा है। फोन आते हैं, सर आपका सिबिल स्कोर अच्छा है, लोन ले लीजिए सर, प्लीज लोन ले लीजिए, क्योंकि पता है ना उसको, बोलेगा नहीं तो आपको कि आपका सिबिल स्कोर अच्छा है, बस बोलेगा सर प्लीज लोन ले लीजिए, आपको जो भी काम है लोन ले लीजिए, है ना। लोन लेने से फायदा है ना भाई, तुमसे इंटरेस्ट लेगा तो उसको तो फायदा है, ठीक है। तो bank का सबसे पहला साउंड लेंडिंग का Principal है सेफ्टी इंश्योर करना, ये बहुत जरूरी है। दूसरा है लिक्विडिटी, मतलब एसेट को कैश में बदलने का काम करना, ठीक है, ये काम भी bank करता है। It is also necessary that the money lent by bank must come back on demand और according to pre agreed terms of repayment. अगर बंदे ने, मतलब एक bank ने किसी को लोन दिया है तो वो किसी से लेकर दिया होगा ना, अंबानी से उसने, शुरू वाली स्टोरी, अंबानी से पैसा लिया और किसी थर्ड पर्सन को उसने लोन के टर्म में दे दिया, ठीक है। तो अचानक से अंबानी अगर बोल दिया कि लाओ भैया मेरे को अपना पैसा अभी तुरंत वापस करो, मेरे को काम है, bank तो किसी और को वो पैसा दे दिया, कहाँ से देगा bank? तो इस केस में ना bank एक टर्म्स एंड कंडीशन बना के रखता है, ठीक है। अगर हम लोन देता है तो बोलता है इतने दिन के अंदर पैसा वापस आ जाना चाहिए, नहीं आएगा तो हम आपको ये फाइन लगाएंगे, पैसा ऐसा निकालेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो ये रीपेमेंट वाला सिस्टम, लिक्विडिटी सही होना चाहिए, ठीक है। आगे है तीसरा है पर्पस। तो bank must closely synchronize the purpose for which the money is required and ensure that the money borrowed for a particular purpose is applied by the borrower accordingly. मतलब bank जब किसी को लोन देती है तो उसका पर्पस चेकआउट करती है कि भैया वो बंदा किस पर्पस से लोन ले रहा है, है ना। आतंकवादी टेररिस्ट बनने के लिए तो लोन नहीं ले रहा है, मुंबई में बम फोड़ने के लिए तो लोन नहीं ले रहा है, भैया लाओ लोन दो मेरे को, बारूद बनाना है, बम फोड़ना है, इसलिए तो लोग। तो पर्पस क्या है, इस पर्पस पे भी बहुत ध्यान रखता है। पर्पस से इसलिए एक फायदा होता है कि भाई पर्पस चेक करता है लोन देने से पहले कि सामने वाला कोई कोई कंपनी स्टार्टअप खोलने वाला है तो वो स्टार्टअप में पैसा, वो स्टार्टअप कैसा है, क्या वो स्टार्टअप में पैसा लगा रहा है तो वो कंपनी उतनी रिकवर कर पाएगी, क्योंकि अगर वो प्रॉफिट नहीं कमाया तो तुमको पैसा कहाँ से वापस करेगा। तो bank पर्पस नो करता है लोन देने से पहले, ठीक है। नेक्स्ट है प्रॉफिटेबिलिटी। कौन नहीं चाहेगा कि भाई उसको प्रॉफिट हो, ठीक है। तो equally important is the principle of profitability. Bank have to pay interest on the deposit received by them, they have a incur expense on maintaining their establishment. अपने bank अपने आप को मेंटेन करने के लिए ना इंटरेस्ट भी लेती है, और जो डिपॉजिट जो bank में पैसा रखते हैं ना, अंबानी को भी कुछ कमीशन देगा। भाई जाहिर सी बात है, अंबानी से पैसा अपने पास रख रहा है, उस पैसे का यूज करके कहीं से कमाई कर रहा है, तो अंबानी को भी तो उसके रिटर्न में कुछ देगा, है ना। तो देखो bank इसी पर्सपेक्टिव पे काम करती है। देखो ये है हमारे अंबानी भैया, जिसको हम कहेंगे डिपॉजिटर। दस हजार रुपए इन्होंने bank में जमा किया। bank वाला क्या किया, देखो bank वाले ने क्या किया, नौ हजार रुपए इस बंदे को लोन दे दिया, नौ हजार रुपए लोन दे दिया। अब ये बंदे ने नौ हजार रुपए अपने दुकान में लगा दिए, दुकान में लगा दिए, है ना। ये सेलफोन दुकान से बाय से सेलफोन खरीदा, दुकान में नहीं लगाया, ये बंदे ने मोबाइल खरीदने के लिए लोन लिया। तो bank देखो ध्यान से, डिपॉजिटर ने दस हजार रुपए bank को दिया, bank ने नौ हजार, दस हजार पूरा पूरा उसमें से नौ हजार रुपए लोन दे दिया, और ये जो बंदा है वो नौ हजार रुपए का दुकान से मोबाइल खरीद लिया। और मोबाइल खरीदने के बाद जब उसके पास पैसा आया अकॉर्डिंग टू टर्म, उसने नौ डिपॉजिट नौ हजार रुपए वापस से क्या किया, नौ हजार रुपए bank को लौटाया, और साथ में उसने पांच सौ रुपए इंटरेस्ट भी लौटाया, है ना। लोन दिया तो लोन नौ हजार दिया तो नौ हजार थोड़ी ना लेगा, नौ हजार तो लेगा ही लेगा, इसके साथ इंटरेस्ट भी लेगा। तो मतलब नौ हजार प्लस पांच, पहले bank के पास एक हजार रुपए पहले से इसका बता था, क्योंकि दस हजार दिया था ना, एक हजार, नौ हजार इधर, एक हजार रुपए पहले से बचा हुआ है, और लोन देकर इसने नौ हजार पांच सौ कमा लिया, मतलब टोटल दस हजार पांच सौ रुपए bank ने कमा लिए। अब दस हजार रुपए, दस हजार पांच सौ रुपए में से कुछ इसको वापस कर देगा डिपॉजिटर को, कितना वापस कर देगा, दस हजार सौ रुपए वापस कर दिया, तो बच गया चार सौ रुपए का bank को प्रॉफिट हो गया। बिना प्रॉफिट के bank क्यों तुम्हारा पैसा अपने पास रखेगा, दैट इज द प्रॉफिट. इस प्रॉफिट से bank अपना खर्चा चलाता है, एम्प्लॉय को पैसा देता है, रेंट, बिजली बिल, ये सारी चीजें करता है, ठीक है। अब एक पर्सन तो है नहीं, और दस हजार रुपए से बहुत लोग करोड़ों में जमा करते हैं, तो उसका इंटरेस्ट।
इस पर्सपेक्टिव से सोचा जाए। अगला है सिक्योरिटी के केस में देखा जाए तो अब banker should grant secured loan only. जब भी bank loan देगा तो सिक्योरिटी के साथ देगा, मतलब अगर आप पैसा ना चुका पाओ तो उसके बदले bank कहीं से तो वो पैसा रिकवर कर ले, क्योंकि अंबानी को लौटाना है, नहीं तो bank की बैंड बज जाएगी। तो in case the borrower fails to return the loan, the banker may recover his loan after realising the securing. जो भी सिक्योरिटी लिया था उस सिक्योरिटी से जो भी घर वगैरह पर्ची वर्ची जो भी आपने दिया था उस सिक्योरिटी को बेचकर नीलाम करके उससे पैसा लेकर अंबानी को लौटाएगा, नहीं तो bank की तो अच्छे से बच जाएगी। ठीक है, अगला है डाइवर्सिफिकेशन। Bank को कमाने के लिए डाइवर्सिफिकेशन भी तो जरूरी है। अब bank should not invest all its fund in one day. कभी भी जो bank है ना, जैसे मैंने बताया ना दो लेंडिंग एक्टिविटीज, पहला लोन देना, कभी भी bank ना एक पर्सन को पूरा का पूरा लोन नहीं दे देगा। वो दिया था जो ऑस्ट्रेलिया में कहते हैं कहाँ घूम रहा है, भग गया लेके। तो कभी भी bank ना एक इंसान या एक संस्था में इन्वेस्ट पूरा का पूरा पैसा लोन इन्वेस्ट नहीं करता है। इन केस दैट इंडस्ट्री अगर वो भग ले तो banker will not able to recover, वो अपना लोन रिकवर कभी कर ही नहीं पाएगा, तो फिर अंबानी को कहां से पैसा लौटाएगा, है ना। Hence the bank also may also fail. According to the principle of diversification, the bank should diversify its investment. Bank हमेशा अपने जो इन्वेस्टमेंट डाइवर्सिफाई करता है, एक ही जगह नहीं बल्कि अलग-अलग जगह अपना पैसा लगाता है। कुछ लोगों को लोन देता है, कभी शेयर मार्केट में लगा दिया, कुछ बिटकॉइन में लगा दिया, अलग-अलग जगह से पैसा डाइवर्सिफाई करके कमाता है। ठीक है, ताकि अगर कहीं एक जगह नुकसान हो तो दूसरी जगह तो फायदा होगा, वहां से ले लेंगे। ठीक है, like this, that is a diversification of sound lending. ठीक है, तो ये थे हमारे six important sound lending principles. Now next हम लोग पढ़ने वाले हैं, there are five basic principle for lending. Lending मतलब लेंडिंग एक्टिविटीज के लिए bank जो लेंडिंग सिस्टम करती है उसके लिए फाइव basic principal कौन से हैं, जनरली फाइव सीज कहा जाता है। पहला है कैरेक्टर, द बोरोवर का कैरेक्टर कैसा है, क्या वो पैसा चुकाएगा, क्या वो हॉनेस्ट है या लेके भाग जाएगा, है ना। कैपेसिटी, सामने वाले की कितनी कैपेसिटी है, मैं कितनी कैपेसिटी में उसको लोन दूं कि वो लौटा पाए। दे दिया उस साले की औकात दस हजार की भी नहीं है, मैंने दे दिया बीस हजार, तो वो कहां से लौटा पाएगा भाई। तो कैपेसिटी बहुत इंपॉर्टेंट। कैपिटल कितना है, how much on money he has put in the business. अगर वो बंदा के पास कितना पैसा है, हमसे लोन ले रहा, लोन के अलावा और कितना पैसा है कि वो अपने bank जो भी बिजनेस करेगा वहां लगा लगा के, अगर bank से लोन लिया हुआ पैसा उसने बिजनेस में लगाया बोरोवर ने, है ना, और अगर वहां से कमाई नहीं हो पाया तो क्या वो bank को चुका पाएगा? That is the capital is most important. Collateral, है ना, बंदे के पास कुछ सिक्योरिटी लोन लेने के लिए जो सिक्योरिटी पर्चियां जो हैं, जो भी घर का जमीन का पेपर हो चाहे जो भी वो है कि नहीं है, है ना। The security offer to the bank as cover for the advance, so if it is a borrower does not pay the due, तो अगर लोन वाला लोन नहीं चुका पाया देन जो bank है वो रिकवर करेगा सेलिंग द सिक्योरिटी को सेल करके, ठीक है। एंड द कंडीशंस, भाई कंडीशंस The changes that are constantly occurring in the economy which may affect the borrower's business, है ना। कंडीशन भाई आ, ऐसे ही लोन नहीं देगा। आज के अगर तुम अगर कोई स्टार्टअप कंपनी खोलने जा रहे हो तो bank तुमसे पूछेगा क्या कंपनी तुम जो पैसा तुम मेरे से ले रहे हो किस पर्पज से ले रहे हो, तो बोलेगा मुझे इस कंपनी ये कंपनी खोलना है, मैं उस कंपनी में लगाऊंगा। तो bank चेक भी करता है कि क्या अगर ये बंदा ये कंपनी खोलता है तो इस कंपनी की क्या प्रोडक्टिविटी है, आज के टाइम पे ये कंपनी चलेगी नहीं चलेगी, फ्यूचर क्या होगा, इस कंडीशन के साथ देखेगा, चीजें करेगा, तब उसको लोन देगा। पता चला दे दिया, उसने अपनी कंपनी में पैसा लगाया, कंपनी बंद हो गई, नहीं चल पाई, कहां से बेचारा बोलेगा क्या करोगे, जेल में डालोगे, डाल दो, पैसा तो है नहीं, कहां से हम देंगे, ये तो लॉस हो जाएगा bank को। तो ये कुछ फाइव सीज basic principal है लैंडिंग के, या, याद हो जाना चाहिए अच्छे से, ठीक है। अगला है टाइप्स ऑफ एडवांसेस, ठीक है। टाइप ऑफ, कितने टाइप के एडवांस bank प्रोवाइड करती है। पहला सिक्योर्ड एडवांस bank loan और अनसिक्योर्ड, दोनों देखते हैं, ठीक है। देखो सिक्योर्ड में सिक्योर्ड लोन में क्या होता है, bank आपके पैसे के या जो भी अच्छे संभाल के रखेगी। अनसिक्योर्ड में दोस्ती यारी में पैसा बांट, वही यही तो है, इसीलिए तो भगा है लेके पैसा, ठीक है। In case of lending money is provided on the condition that the amount borrowed will be return along with interest at the future, ठीक है। तो bank का जो लेंडिंग सिस्टम है लोन देने का, उसका मेन पर्पस क्या है, वो अगर किसी बोरोवर जिस नीडी नीडी पर्सन को पैसा दिया, लोन दिया, तो वो चाहेगा कि वो बंदा लोन चुकाए विथ इंटरेस्ट के साथ। यही तो काम होता है, यही तो होता है, ठीक है, कुछ कंडीशंस पे ना। पहला देखते हैं सिक्योर सिक्योर्ड bank loan क्या होता है। तो in it is the it is in the interest of bank to recover all the loan within the interest theorem at the due date. Bank का मेन काम होता है अगर उसने किसी को लोन दिया है तो इंटरेस्ट के साथ सही टाइम पे लोन रिकवर कर पाए। To ensure this the bank try to obtain security, है ना, whose value is greater than the loan amount. इसीलिए bank क्या करती है, एक सिक्योरिटी रखती है। मान लो ये बंदा है, है ना, ये ये bank है, ये हो गया bank. अब ये बंदा आया bank के पास, बोला कि सर मुझे दस हजार रुपये लोन पे दे दो। bank वाला बोला ठीक है दे दूंगा, बट मुझे इसके लिए कुछ सिक्योरिटी चाहिए, और जो सिक्योरिटी होगा इस दस हजार से ज़्यादा होना चाहिए, कम होगा क्या होगा, ये लेके भाग गया। नौ हज़ार रुपये का सिक्योरिटी, नौ हज़ार रुपये तो bank ने रिकवर कर एक एक हज़ार का bank को तो लॉस हो गया ना। इसीलिए bank हमेशा सिक्योरिटी पे आपका जो लोन अमाउंट है उससे ज़्यादा रखता है। तो इसने सिक्योरिटी, इसने क्या किया, इसने अपना अपना जो घर का ज़मीन है, जो हाउस का हाउस जो है उसको गिरवी रख दिया एज अ, क्या बोलते हैं, कौन सा शब्द, कोलेट्रल, कोलेट्रल, कोलेट्रल शब्द यूज करते हैं। हाउस को एज अ कोलेट्रल रख दिया bank के पास, जिसकी कीमत कितनी है, मान लेते हैं पंद्रह हजार। इतना सस्ता जमीन नहीं मिलता भैया, लेकिन मान लो यार पंद्रह हजार।
तो पंद्रह हजार का सिक्योरिटी रखेगा दस, तब जाकर bank आपको दस हजार रुपए का लोन दे। अगर आप लौटा पाए टाइम पे दस हजार रुपए तो ठीक है, नहीं तो ये bank वाला आपका पंद्रह हजार का माल बेच देगा, समझे, और इंटरेस्ट भी वसूल हो गया, दैट्स वाई। और अनसिक्योर्ड में क्या होता है, अनसिक्योर्ड में bank ऐसे कोई सिक्योरिटी आपसे नहीं रखता है। अनसिक्योर्ड bank लोन में क्या होता है, as the name itself suggest, are loan granted by the bank without the banking of any physical securities either primary और कोलेट्रल। ना वो आपसे प्राइमरी सिक्योरिटी मांगता है, ना वो आपसे कोई कोलेट्रल रखवाता है, सीधे दोस्ती यारी में पैसा दे दिया, ठीक है। This loan are given to those borrower who do not have any security acceptable to the bank and who are considered credit worthy for the amount of loan, ठीक है। इसमें अगर मान लो किसी bank, किसी पर्सन के पास कोई भी सिक्योरिटी है ही नहीं, वो बेचारे के पास कुछ भी नहीं है सिक्योरिटी रखने के लिए, बट उसको पैसे की नीड है, इस केस में bank जो लोन देगा विदाउट कोलेट्रल, विदाउट सिक्योरिटी, उसको अनसिक्योर्ड bank लोन कहते हैं। क्यों देगा वो हम आगे देखेंगे। ऐसी बात है, वैसे तो bank देगा नहीं, और देगा दे दिया जाता है वैसे दे दोस्ती यारी में, या कोई थर्ड पर्सन उसका बोलेगा कि मैं इसका रिस्क ले रहा हूँ, तब जाके मिलता है, ठीक है। An unsecured loan is more risky for the, बहुत रिस्क होता है। If borrower fail to pay the due, अगर बॉरोवर जो लोन लिया है वो पैसा देना मतलब फेल हो जाता है, नहीं दे पाता है, the bank has no security to fall back upon the recovering, bank के पास कुछ होगा ही नहीं जिससे वो पैसा रिकवर कर पाए। तो bank grant unsecured loan only to person of very good credit rating. तो bank उन्हीं पर्सन को अनसिक्योर्ड bank, bank लोन देता है जिनका क्रेडिट स्कोर बहुत बढ़िया हो, एकदम 890 से लेकर 900 के बीच में हो तभी मिलेगा, ठीक है। विथ गुड ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए, स्टडी इनकम सफिशिएंट बढ़िया होना चाहिए। अब अंबानी आएगा लोन लेने तो कौन नहीं देगा, हर bank वाले लोन दे देंगे क्योंकि अंबानी की क्रेडिट स्कोर भी बड़ी अच्छी होगी, अंबानी को लोग पूरी दुनिया जानते हैं, और क्या पैसा भी आज बंदे के पास बहुत है, bank सोचता है दे देते हैं, वो तो पैसा इतना कमा ही लेता है वो महीने का, वो तो अगले महीने दे ही देगा। तो ऐसे पर्सन को अनसिक्योर्ड bank लोन दिया जाता है, ठीक है। अब देखो types of unsecured, types of advance, that is, इसको थोड़ा और बेसिस में अगर तुम देखना चाहते हो, सिक्योर्ड लाइन क्रेडिट और अनसिक्योर्ड लाइन, तो आप देख सकते हो। कोलेट्रल के केस में देखा जाए तो सिक्योर्ड में ना कोलेट्रल लिया जाता है, कोलेट्रल यानी कुछ ना कुछ सिक्योरिटी रखा जाता है, वहीं पे अनसिक्योर्ड में कोई भी कोलेट्रल की जरूरत नहीं पड़ती। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो कॉम्परेटिव इसमें इंटरेस्ट रेट कम होता है और इसमें हायर इंटरेस्ट रेट। दोस्ती यारी बोल के काट लेगा आपका, सोच लो। Ease to approval, easy to get the loan as it not risky, है ना। यहाँ पे क्या होता है, इसमें थोड़ा सा मुश्किल होता है लोन लेना, क्योंकि यहाँ पे आपकी सिक्योरिटी, आपकी क्रेडिट, बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। बट इसको देखा जाए तो बहुत ज़्यादा आसान होता है, दोस्ती यारी और क्रेडिट और नाम पहुंच, सलमान खान को कौन लोन नहीं देगा। Favorable loan term, offer favorable loan terms may not offer favorable terms as it risk. यहाँ पर रिस्क होता है, इसीलिए मन चाहा टाइम और ये सारी चीज़ें नहीं दी जाती है। बट यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे है मेरे पास, तुम्हारे सिक्योरिटी नहीं दोगे तो मैं उसको बेच के निकाल लूंगा। पेपर वर्क की बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पेपर वर्क इन्वॉल्व होता है और यहाँ पे कोई पेपर वगैरह नहीं लगेगा, सीधे दे दो। लोन अमाउंट की बात करें, may not get higher loan amount, यहाँ पे ज़्यादा बड़ा अमाउंट आपको नहीं दिया जाएगा क्योंकि उसके लिए सिक्योरिटी भी उससे ज़्यादा होना चाहिए। यहीं पे higher the value of collateral the higher is the loan amount, ठीक है, यहाँ पे कोलेटरल के हिसाब से उतना बड़ा लोन आपको मिल जाएगा। एग्जाम्पल जैसे बात करते हैं घर के लिए लोन लेना, इक्विटी पे लोन लेना, ऑटो में लोन लेना, यहाँ पे जैसे personal LOC, student loan, home loan, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। क्लियर हो गया। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं सिक्योर्ड लोन कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। ठीक है, सिक्योर्ड लोन में पहला है लोन अगेंस्ट गोल्ड, गोल्ड के अगेंस्ट में। यहाँ पे गोल्ड क्या कहलाएगा, यहाँ पे गोल्ड हो गया कोलैटरल, यानी ये हो गई सिक्योरिटी, bank के लिए सिक्योरिटी हो गया ये। तो अगर आपको लोन दे रहा है, पैसा दे रहा है, तो आपका सिक्योरिटी एज अ गोल्ड रखेगा। अगर पैसा चुका दिए, लोन चुका दिए तो ठीक, अदरवाइज गोल्ड बेच के मुनाफा कमा। The most popular type of secured loan in India is gold loan, ठीक है। Apart from bank a number of NBFCs also compete with bank. बहुत सारे एनबीएफसी मतलब जो प्राइवेट संस्था है गोल्ड लोन देती है, वो भी बहुत सारे कंपटीशन में है bank के, ठीक है। द bank की बात करें या एनबीएफसीज की बात करें, एम्प्लॉय या gold smith are retainers to verify the gold purity and the value of gold brought by their client, ठीक है। तो जब भी bank किसी को गोल्ड लोन देता है तो पहले जो गोल्ड लेकर आप आओगे ना, उस गोल्ड का वेरीफाई करेगा। किससे वेरीफाई करेगा? bank ने कुछ गोल्ड स्मिथ को अप्रूव करके रखा होगा, ठीक है। गोल्ड स्मिथ यानी सोनार को, सोनार, कुछ ऐसे सोनार को सर्टिफिकेट bank प्रोवाइड किया हुआ कि अगर उस बंदे ने साइन कर दिया इस गोल्ड पे तो वो गोल्ड अच्छी है, उसकी प्योरिटी अच्छी है, ठीक है। क्योंकि वो अब जाहिर सी बात है पैसा देके नहीं, वो चेक करके ही साइन करेगा, क्योंकि अगर कुछ होगा तो भैया bank वाले इस गोल्ड स्मिथ को भी पकड़ेंगे, ठीक है। If the borrower fail to repay the loan, अगर बॉरोवर लोन का पैसा वापस करना bank को नहीं कर पाता किसी वजह से, जो bank होते हैं और जो एनबीएफसीज होते हैं वो आपके गोल्ड और आपके ज्वेलरी को ऑक्शन या रिकवर ऑक्शन में बेच देंगे और उससे जो पैसा आएगा उससे अपना, ठीक है। जनरली द इंटरेस्ट रेंज जो होता है 12% से 15% इंटरेस्ट रेट रहता है लोन का। मतलब अगर आप, आप, आपने गोल्ड दिया, bank में गोल्ड दिया, तो bank आपको उसके बदले पैसा देगा। मान लो दस हज़ार रुपये दिया तो बोलेगा दस, आपका दस हज़ार जब आप लौटाओगे एक साल, वन ईयर के बाद अगर आप जब लौटाओगे तो दस हज़ार का बारह परसेंट, एक सौ बीस, एक हज़ार बीस जो भी होगा वो जोड़कर मुझे दोगे, मतलब हो जाएगा ग्यारह हज़ार बीस के आसपास।
अभी जीरो वीरो है लगा लेना, इंटरेस्ट के हिसाब से 12 से 15% इंटरेस्ट इसमें लेता है, ठीक है। लोन Insurance पॉलिसी, अगर आपके पास कोई Insurance है, एल आई सी, जीवन बीमा और इतने फलाना ठिकाना, Insurance वाले चैप्टर में हमने आगे पढ़ेंगे, चैप्टर 3 4 में पढ़ा होगा, तो Insurance एल आई सी पॉलिसी वगैरह आपके पास है तो उस एल आई सी पॉलिसी पे भी आपको लोन मिल जाएगा, ठीक है। तो एल आई सी जैसे life insurance corporation of India, ठीक है, life insurance corporation of India, insurance policy are well known as verify useful saving instrument होता है, है ना, ये एक तरीके का सेविंग इंस्ट्रूमेंट होता है जो लोग अपना एल आई सी में पैसा रखते हैं, ठीक है। तो इसमें आप अपना क्या कीजिए, अपनी जो आपकी एल आई सी पॉलिसी है उस पॉलिसी को एज अ सिक्योरिटी आप bank में सबमिट कीजिए और bank उसके बदले आपको लोन दे देगा, bank उसके बदले आपको लोन दे देगा, ठीक है। और अगर आप लोन चुकाने में ना, अ, मतलब असमर्थ रहते हैं, बस आपके एल आई सी का पूरा का पूरा पैसा, पूरा सेविंग पैसा bank का हो, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट है, आपने जो फिक्स्ड डिपॉजिट करके रखा है bank में, फिक्स्ड डिपॉजिट एफडी, एफडी बोलते हैं ना, bank में 50,000, 1 लाख का 50,000 का एफडी बना के उसको फिक्स कर दो, मतलब वो पैसा 50,000 अगर आपने फिक्स कर दिया bank में तो फिर आप उसको निकाल नहीं सकते हो, मतलब 1 साल 2 साल 3 साल के लिए फिक्स कर दो तो अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट अच्छा मिलता है। bank अगर दस हज़ार रुपये, आप पचास हज़ार रुपये फिक्स कर दोगे ना तो 3 साल बाद आपको वही 50,000 रुपये ना 60 या 70,000 रुपये मिलेगा आपको, या 80,000 रुपये तक अच्छा रिटर्न bank देता है। जो फिक्स डिपॉजिट होता है उस पर भी आपको लोन मिलता है। मान लीजिए आपने bank में कभी 1 लाख रुपए फिक्स करा के रखा था, ठीक है, अभी उस 1 लाख की कीमत कितनी हो गई है, मान लेते हैं 1,50,000 रुपए के आसपास हो गया है, ठीक, 1,50,000 के आसपास उसकी कीमत हो गई है। और आप गए लोन मांगने bank से कि भाई मुझे 1 लाख रुपए का लोन दे दो, तो bank, अभी bank ने चेक किया आपके फिक्स डिपॉजिट कितना 1 लाख रुपए का था, उसकी कीमत अभी कितनी चल रही है, 1.5 लाख का, तो bank बड़े आराम से आपको 1 लाख का लोन, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप लोन चुकाने में असमर्थ रहे तो 1.5 लाख रुपए गया किसका, bank का, विथ इंटरेस्ट, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट है हाउसिंग लोन क्या होता है, घर के बदले लोन लेना, ये तो बचपन से हम लोग सुनते आ रहे हैं, घर गिरवी रख दो, मूवीज वगैरह में देखा है ना, घर गिरवी रख के लोन लिया और बंद-, हीरो ने जब लोन नहीं चुकाया तो पुलिस वा-, वो bank वाले पहुँचे और घर में सील लगा के पूरा का पूरा घर को ले लिया और नीलामी में बेचा दिए, ठीक है, इसको हाउसिंग लोन कहते हैं, ठीक है। There is an acute shortage of housing in the country and every citizen dream of owning a house और a flat as a case may be in his life time. The RBI also encourage bank, अच्छा ये कुछ और कहना चाह रहा है, ठीक है, मतलब यहाँ पे दो दो फैक्टर, मुझे लग रहा है कि मैंने इसी चीज गलत तो नहीं आला, यहाँ पे लोन अगेंस्ट हाउसिंग होना चाहिए, यहाँ पे हाउसिंग लोन के बारे में चीजें लिखी हुई है कि हाउस लोन की सरकार हेल्प करती है हाउस लोन लेने के लिए, ये सारी चीजें लिखा है, सैलरी, सैलरी एम्प्लॉयड को भी हाउस लोन देती है। यहाँ पे ये टॉपिक आना चाहिए था, आ, लोन अगेंस्ट हाउसिंग, मतलब आप अपने घर की पर्चियाँ सिक्योरिटी एज ए कोलेट्रल रखिए और उसके बदले आप पैसे लीजिए, ठीक है, ये होना चाहिए था। चलो देखते हैं बुक में एक बार देखना आप, है ना। अगला है लोन अगेंस्ट अदर, कुछ अदर सिक्योरिटीज भी होती है, अदर कोलेट्रल जिसके तहत bank आपको लोन दे सकता है। जैसे शेयर, आपके पास किसी कंपनी का कोई शेयर मार्केट है या म्यूचुअल फंड्स आपने कहीं लगा रखा है, उस पर भी आपको लोन मिल जाएगा, है ना। अगर आपने एक बिटकॉइन में पैसा फंसा के रखा है उस पर भी आपको लोन मिल जाएगा। तो ये कुछ अदर, अ, सिक्योरिटीज़ हैं जिसके, जिसके तहत आपको लोन मिल जाएगा, ठीक है। व्हीकल लोन, व्हीकल लोन हो गया, ठीक है। लोन फॉर एक्सपोर्ट और इंपोर्ट हो गया। व्हीकल लोन मतलब आप अपनी गाड़ी, नई नवेली गाड़ी है तो आप अपने गाड़ी के बदले लोन ले लीजिए, या अगर आपको गाड़ी खरीदना है तो उसके लिए आपको लोन चाहिए तो कुछ ना कुछ सिक्योरिटी रखिए, उसके बदले पैसा मिलेगा और लोन कीजिए। और अगर आपने लोन नहीं चुका पाए तो bank आएगा आपकी गाड़ी उठा के लेकर भाग जाएगा, ध्यान रखना। लोन फॉर एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, आप अपना कोई सामान को एक्सपोर्ट कर रहे हो दूसरे देशों में या दूसरे देश से सामान को इंपोर्ट कर रहे हो, लोग उसको भी इंश्योरेंस इंश्योर करा के रखते हैं। भाई मेरे को सामान माल भेजना है दूसरे देश में, पैसा नहीं है, ला लोन दे और मुझे ये माल भेजना है। लोन लेगा bank से, वो उस माल को भेजेगा, उससे जो प्रॉफिट आएगा bank को लौटा देगा, ठीक है, लाइक दिस। क्लियर हो गया। चलिए तो अब हम लोग अनसिक्योर्ड लोन के टाइप्स को देख लेते हैं। इसमें आता है पर्सनल लोन, ठीक है, लाइक चिल्ड्रन एजुकेशनल, जब अब मेरे बच्चों के पढ़ाई के लिए लोन लेना, मेडिकल एक्सपेंसेस के लिए लोन लेना, फैमिली फंक्शन के लिए लोन लेना, हॉलीडे पे जाने के लिए लोन लेना, गाड़ियों में माइनर रिपेयर या होम को रिनोवेट करने में, घर को रिपेयर कराने में, consumer fridge, air conditioner, washing machine, mobile, ये सब खरीदने के लिए लोन लेना, ये सारे हमारे पर्सनल लोन कहलाते हैं, ठीक है। This are generally unsecured loan and are given only to the credit worthy customer, ठीक है। बिना ये जिनके पास अच्छी सिबिल स्कोर होती है उनको ही डायरेक्ट ये अनसिक्योर्ड लोन दिया जाता है, ये सारी चीजें करने के लिए, ठीक है। सबको नहीं मिलता है, क्रेडिट स्कोर अच्छा होना चाहिए, ठीक है। अगला है credit card loan, credit card पे भी लोन, ठीक है। Credit card is a plastic card containing the name of card holder. एक क्रेडिट कार्ड यार एटीएम की तरह होता है यार, एटीएम कार्ड की तरह होता है क्रेडिट कार्ड, ठीक है। उसका या एटीएम का मतलब क्या है, इसमें आप अगर आपके bank में, आपके bank में है ना पचास हजार रुपए हैं तो आप एटीएम की हेल्प से पचास हजार रुपए ही निकाल पाओ। बट वहीं पे हम अगर क्रेडिट कार्ड की बात करें, क्रेडिट कार्ड में पैसा नहीं होता है, आपने बस एक अमाउंट फिक्स रहता है कि आप दस लाख, दस लाख रुपए तक आप इसमें से खर्चा या परचेस वगैरह जो भी सामान कर सकते हैं। रियल में आपके अकाउंट में दस लाख रुपए है नहीं, है ना, आपके bank में सिर्फ दो ही हजार रुपए हैं, बट आपको क्रेडिट कार्ड से दस लाख रुपए तक का आराम से, बड़े आराम से आपको दस लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा।
दस लाख तक का लोन लीजिए, यूटिलाइज कीजिए, कहीं और से पैसा लेके bank में भरिए, वहां से कट जाएगा, ठीक है। तो credit card is a plastic card containing the name of card holder, card holder का नाम भी लिखा रहेगा उस पर, and detail of the credit limit, कि भाई ये क्रेडिट कार्ड की लिमिट कितनी, दस लाख की, बीस लाख की, पच्चीस लाख की, पचास हजार का कितना है, है ना। सेक्शन और ये bank के द्वारा आपका जो क्रेडिट स्कोर देखकर ही आपको साइन किया जाता है, ऐसा नहीं जितना मांगोगे उतना मिल जाएगा। The card holder can use the card, अब कार्ड होल्डर जिसके पास ये कार्ड है वो इस कार्ड को यूज कर सकता है परचेस ऑफ गुड आर्टिकल्स और सर्विस वगैरह लेने के लिए, या throughout internet draws cash, cash निकाल सकता है as a loan through the automated teller machine ATM से, अप टू क्रेडिट लिमिट, जितनी उसकी लिमिट है उतना ही है, नहीं कि पूरा bank ही खाली कर दे, ऐसा नहीं कर सकते। इसलिए bank आपको एक लिमिट सेट करके क्रेडिट कार्ड देती है। ओके, नेक्स्ट है, अरे वाह, फाइनली पार्ट वन हमारा खत्म होता है, आध घंटे के आसपास हो गया होगा, देखा जाए जरा, नहीं एक घंटे के आसपास तो नहीं हुआ है। तो चलिए फिर गाइज यार बस आज के लिए इतना ही। 43-45 मिनट के आसपास का वीडियो बना है और पार्ट वन में हमने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की। अगर ये सारी चीज़ें आपको ना समझ में आ गया ना तो पार्ट टू तो बहुत आसान हो जाएगा समझना। पार्ट टू बहुत ही ज़्यादा आसान है। पार्ट टू से उतने क्वेश्चंस भी नहीं बनते जितने मैंने पार्ट वन में जितने पढ़ाया ना, इन सारे टॉपिक से ज़्यादातर इस चैप्टर से क्वेश्चन बनता है। पार्ट टू तो छोटी मोटी चीज़ें हैं, अपन उसको एक दो दिन में वीडियो लाऊंगा, कर लेना। बाकी वीडियो पसंद आया तो एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और शेयर कर दो यार अपने दोस्तों को, ठीक है। मिलते हैं इस वीडियो में, good bye, take care and जय हिंद।